अलो बिच्चो, लेट एस रिट इस क्वेस्टिवली, तो इस क्वेस्टिन में अमरे पास दो मोनोप्रोमेटिक लाइट दिया है, उसका फ्रिक्वेस्टिय जो है, यह नियू अद नियू अपान 2 के एक्वल है, अद श्टॉपिंग पोटेंशल जो है, वो वी एस अपान 2 एड वी एस के एक्वल है, तो हमें त्रेश्वल फ्रिक्वेस्टिय निकालना है, मेटल का, इस क्वेस्टिन को स्वाल करने के लिए, जो की कॉंसेप्ट हम लोग यूज करेंगे, वो होगा फोटो एलेक्रिक एफे या फ्रेश्वल फ्रिक्वेस्टिय कहते है, उस फ्रेश्वल फ्रिक्वेस्टिय के ऊपर यह मेटल से, एलेक्रोंस एमिट हो जाते हैं, जिनको लोग फोटो एलेक्रोंस कहते हैं, और यह जो प्रोसेस होते है, इसको लोग फोटो एलेक्रिक एफेक्ट कहते हैं, तो अगर to photoelectric effect we can say that कि जो energy of the incident photon है यह work function of the metal plus e into vs के equal होता है जापे vs जो है यह stopping potential होता है तो अगर इसको अगर simplify करे further तो energy जो है of the incident photon h new equals to यह जो work function होता है इसको अमलब define करते है h into new 0 के equal जापे new 0 जो है यह threshold frequency होता है plus e into vs के equal तो अगर हम लोग light देखे तो पहला light जो है उसके लिए हमारा frequency जो है वो new है and हमारा stopping potential vs upon 2 है तो equation अगर लिखे तो हो जाएगा h new will be equal to the equal to the work function plus e into vs upon 2 इसको equation 1 कंसिडर करते है similarly हमारा जो second जो light है उसका frequency frequency new upon 2 है and stopping potential vs है तो equation हो जाएगा h new upon 2 equals to the work function plus e vs तो यह हमारा दो equation हो गया है तो अभी हम लोग क्या करते है equation 1 में से equation 2 को minus करते है तो यह हो जाएगा h new में से h new upon 2 जाएगा तो h new upon 2 बचेएगा work function cancel हो जाएगा e vs upon 2 minus e vs करेंगे तो यहाँ पर हमें minus of e vs upon 2 बचेएगा तो यहाँ से अगर 2 to cancel करते हैं तो हमें मिलेगा h new will be equal to minus of e vs तो यह value अगर हम लोग equation 2 में substitute करें तो from equation 2 we can write h new upon 2 यह जो है यह हो जाएगा work function plus e vs के जगा पर हम लोग लिख सकते हैं minus of h new तो यह हो जाएगा इसको अगर simplify करें तो यह हो जाएगा h new upon 2 plus h new equals to the work function तो यह हो जाएगा 3 upon 2 h new equals to the work function और हमें पता है work function जो होता है यह h new not के equal होता है तो therefore h new not यह जो है यह हो जाएगा 3 upon 2 h new के equal तो h cancel हो जाएगा so we can say कि जो threshold frequency आएगा for the metal यह हो जाएगा 3 upon 2 new k equal तो यह हमारा threshold frequency हो जाएगा तो अगर हम लोग option चेक करें तो option a के साथ ही match कर रहे so I hope you have understood it well and best of luck